हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच के विषय पर्यावरण अध्ययन के सप्ताह 30 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है पाठ 20 किसके जंगल भाग ब। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। प्रश्न एक है मिजोरम और उसमें होने वाली खेती के आधार पर निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मिजोरम के दो पड़ोसी राज्य कौन कौन से हैं? त्रिपुरा और मणिपुर, यहाँ पर लिखेंगे। फसल की कटाई पर होने वाला पारंपरिक नृत्य कौन सा है? चेराओ। तो यहाँ पर लिखेंगे बच्चों। खेती के लिए जमीन मापने की इकाई क्या है? टीन। टीन में वहां पर जमीन को मापा जाता है। मिजोरम की मुख्य फसल कौन सी है? चावल। अब है क्वेश्चन नंबर टू, झूम खेती के बारे में निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। झूम खेती किस प्रकार से की जाती है? तो बच्चों आंसर है, एक फसल कटने के बाद जमीन को कुछ साल तक आराम करने देते हैं, उसमें खेती नहीं करते। इस जगह जो बांस या जंगल उग जाता है उसे उखाड़ते नहीं, बस गिराकर जला देते हैं। यह राख जमीन में खाद का काम करती है। जमीन को जलाते हुए आसपास के पेड़ ना जलें, जंगलों को नुकसान न पहुंचे, यह भी देखना पड़ता है। फिर जब इस जमीन में खेती की बारी आती है तो जमीन को जोता नहीं जाता, मिट्टी को हल्के से हिलाकर बीज छिड़क देते हैं। एक ही खेत में अलग-अलग तरह के बीज जैसे मकई, सब्जियां, मिर्च और चावल बोए जाते हैं। अब बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन है, अनचाही घास और पौधों का किसान क्या करते हैं? तो बच्चों आंसर है, अनचाही घास और पौधों को उखाड़ते नहीं हैं, उन्हें गिरा देते हैं ताकि वे जमीन की मिट्टी में मिल जाएं। इससे भी जमीन उपजाऊ बनती है। अब क्वेश्चन है, झूम खेती द्वारा उगाई जाने वाली कुछ फसलों के नाम बताएं। तो बच्चों आंसर है मकई, सब्जियां, मिर्च और चावल। अब बच्चों अगला क्वेश्चन है, वनों के क्षेत्रफल के हिसाब से भारत का स्थान अनेक देशों में आगे है। नीचे दिए गए भारत के नक्शे को देखें और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो बच्चों यहाँ पर ये भारत का नक्शा दिया गया है। अब यहाँ पर बच्चों जहाँ पर जहाँ घने जंगल हैं, घने वन हैं, उसे गहरे रंग से दिखाया गया है, इट मीन्स गहरे हरे रंग से। और जहाँ पर कम घने जंगल हैं वहाँ पर हल्के हरे रंग से दिखाया गया है। अब बच्चे यहाँ पर क्वेश्चन है, नक्शे में ओडिशा राज्य को खोजें और इसमें रंग भरें। तो बच्चों नक्शे में कहाँ है ओडिशा राज्य? ये बच्चों उड़ीसा है, यहाँ पर आप इसमें रंग भरेंगे। अब बच्चों क्वेश्चन है, उन राज्यों के नाम लिखें जिनके एक तरफ समुद्र है। तो ऐसे कौन-कौन से राज्य हैं जिनके एक तरफ समुद्र है? गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, पश्चिम बंगाल। बच्चों यहाँ देख सकते हैं आप।
आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र, तो ये सभी क्या हैं? ये कोस्टल एरियाज वाले राज्य हैं। अब बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन है, नक्शे में सूर्यमणि के राज्य झारखंड को खोजें और इसमें रंग भरें। तो बच्चों यहाँ पर झारखंड आप देखेंगे और इसमें रंग भरेंगे। तो बच्चों ये है झारखंड राज्य, आप इसमें रंग भरेंगे यहाँ पर। अब बच्चों यहाँ क्वेश्चन है, नक्शे में जंगल कहाँ है, आप इन्हें कैसे ढूंढेंगे? तो बच्चों नक्शे में जंगल जम्मू और कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, असम, झारखंड, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, गोवा, गुजरात, महाराष्ट्र आदि राज्य में है। नक्शे में हल्के हरे रंग से कम घने जंगल को दर्शाया गया है तथा गहरे हरे रंग से घने जंगल को दर्शाया गया है। अब बच्चे यहाँ क्वेश्चन है, नक्शे में सबसे अधिक वन क्षेत्रफल वाले राज्य को ढूंढें। तो कौन सा सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला राज्य है जिसमें सबसे अधिक मात्रा में वन है? तो ऐसा राज्य है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है, यदि आप मध्य प्रदेश में हैं तो देश के सबसे घने जंगल किस दिशा में होंगे, उन राज्यों के नाम बताएं। तो बच्चों आंसर है, देश के सबसे घने जंगल पूर्व दिशा में होंगे, जो हैं झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, सिक्किम, मेघालय, त्रिपुरा आदि। अब बच्चों क्वेश्चन है, अपने कक्षा अध्यापक की मदद से निम्न के नाम लिखें। तो बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन है, विश्व के सबसे बड़े जंगल कौन से हैं? अमेजन के जंगल। नेक्स्ट है, इन्हें पौधों के विश्वकोश के नाम से जाना जाता है और इस वर्ष इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो कौन है ये? तुलसी गौड़ा। सीढ़ियां बनाकर पहाड़ों में की जाने वाली खेती कौन सी है? सीढ़ीदार खेती, जैसा कि आप इस चित्र में देख सकते हैं। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.